आज Flora's Kitchen में हम बनाएंगे मकरसंक्रांति स्पेशल चिक्की। आज हम ममरा के लड्डू और ममरा की चिक्की बनाने वाले हैं, जो बहुत इजी वे में बन जाती है, बहुत कम इंग्रेडिएंट्स के साथ बन जाती है और बहुत ही आसानी से बन जाती है। और ये दिखने में जितने अच्छे लगते हैं ना, खाने में उससे भी टेस्टी लगते हैं और एकदम क्रंच भी आता है और लुक भी। आप एक ही इंग्रेडिएंट से दो चीज़ बना सकते हो। मैं दोनों मेथड आपके साथ शेयर करूंगी और ये बहुत ही क्रंची बनते हैं। तो फ्रेंड्स, इस मेथड से आप बनाएंगे तो आपकी चिक्की और लड्डू बहुत ही अच्छे बनेंगे। तो फ्रेंड्स, ज़्यादा देर ना करते हुए आज की रेसिपी हम शुरू करते हैं। यहाँ मैंने लैया लिया है या ममरा भी बोल सकते हो आप, गुजराती में ममरा बोलते हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने इसको छान लिया है और उसी के साथ मैंने गुड़ लिया है। 100 ग्राम मैंने लैया लिया है और 200 ग्राम मैंने गुड़ लिया है। तो इस तरह का आता है। तो सबसे पहले हम बड़ी कढ़ाई लेंगे, उसमें लैया और ममरा जो भी बोलते हैं आप, उसको हम अच्छी तरह से भून लेंगे। भूनने के टाइम पर आपको ध्यान रखना है ये चीज़ कि आपको एकदम स्लो गैस पर ही इसको भूनना है और इसमें थोड़े से भी दाग ना पड़े, इस बात का खास ध्यान रखें। बस 1 या 2 मिनट में अच्छी तरह से ये भून जाते हैं, क्योंकि ये बहुत ही हल्के होते हैं। आप देख सकते हैं कि बहुत बढ़िया हमारा सिक चुका है। अब इसको हम ठंडा होने रखेंगे साइड पर और इसको हम निकाल देंगे और गैस भी मैं बंद कर दे रही हूँ। और उसी कढ़ाई में हम डालेंगे 1 टेबलस्पून घी। यहाँ मैंने देसी घी का यूज़ किया है। हमारा घी गर्म हो चुका है तो हम 200 ग्राम गुड़ है, मैंने है ना यहाँ लूज़ वाला गुड़ दिया था, तो आप ऑर्गेनिक गुड़ भी ले सकते हो। लूज़ वाला गुड़ आराम से बाज़ार में मिल जाता है, आप परचेज़ कर सकते हो। या तो आपके पास जो भी गुड़ पड़ा है उसको अच्छी तरह से काट ले और उसके बाद यूज़ करें तो भी आपको काम लग जाएगा। फ्रेंड्स, ये बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स में बनता है और बहुत झटपट बन जाता है, तो आपके बच्चों को तो बहुत ही पसंद आने वाले हैं। सर्दियों में गुड़ ज़रूर खाना चाहिए और गुड़ नुकसान भी नहीं करता बॉडी को। तो फ्रेंड्स, ये अच्छी तरह से भून रहा है, आप देख सकते हैं कि स्प्रेड हो चुका है, पूरा गुड़ लूज हो चुका है, लिक्विड फॉर्म में आ गया है। और थोड़ा सा हम पकने देंगे क्योंकि थोड़ी सी गुठलियाँ थी। अब आप मैं आपको चेक करके भी दिखाऊंगी कि इसको चेक कैसे करना है, चाशनी अपनी हो गई हो तो। तो फ्रेंड्स, यहाँ एक बाउल में मैं थोड़े से ड्रॉप्स डालूंगी और इसको मैं छू के आपको बताऊंगी। अगर वो ट्रांसपेरेंट हो जाता है इस तरह का, तो आपका जो है बेस रेडी हो चुका है। आप गैस की फ्लेम है वो बंद कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं गैस की फ्लेम बंद कर दूंगी और इसको अच्छी तरह से थोड़ी देर के लिए 4-5 सेकंड के लिए अच्छी तरह से चलाऊंगी और उसके बाद मैं इसके अंदर जो हमने लैया है वो धीरे-धीरे करके ऐड करते जाएंगे, ज़रूरत के हिसाब से ऐड करते जाएंगे।
आप है ना एक ही साथ सारे डाल दोगे तो अच्छी तरह से आप मिक्स नहीं कर पाओगे। तो मैं यही सजेस्ट करूँगी आप धीरे धीरे करके इसके अंदर ममरा जो है ऐड करते जाना और इसको मिक्स करते जाना ताकि वो अच्छी तरह से गुड़ लपेटने में आ जाए। तो फ्रेंड्स ये अच्छी तरह से हो चुका है और मैं धीरे धीरे करके बाकी के जो मेरे लैया बच्चे हैं, ममरा बच्चे हैं, वो ऐड कर दूँगी ताकि वो भी आसानी से मिक्स हो जाए। तो यहाँ पर मैंने सारे ममरा है इसके अंदर ऐड कर दिए हैं और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। और इस बात का भी खास ध्यान रखना कि कढ़ाई बहुत ही गर्म है। जब कढ़ाई गर्म होती है तो बहुत ध्यान से काम करना पड़ता है फ्रेंड्स। ये हमारा अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है। अब इसकी हम सबसे पहले चीकी बनाएंगे। तो मैंने प्लेटफॉर्म ऑलरेडी साफ़ कर दिया है। साफ़ प्लेटफॉर्म कर ले, प्लेटफॉर्म पर आराम से बन जाती है और बहुत ही अच्छे से बन जाती है। और आपको ये काम बहुत जल्दी जल्दी में करना है, तो आपको ज़रूरत हो उस हिसाब से आप चिक्की का स्प्रेड इसके प्लेटफॉर्म पर डाल दें। तो यहाँ पर मैं थोड़ी सी ही चिक्की बना रही हूँ क्योंकि मेरे बच्चे को लड्डू बहुत ही पसंद है। तो यहाँ पर मैंने रख दिया है। अब मैं क्या करूँगी, प्लेट की सहायता से इस तरह से टैप कर लूँगी और इसका शेप भी देते जाऊँगी, क्योंकि गरम-गरम होता है ना तब अच्छी तरह से आप शेप दे पाओगे। ज़रा सा भी ठंडा हुआ तो आप शेप नहीं दे पाओगे। तो इस तरह से मैं स्प्रेड कर रही हूँ और ये बहुत आसानी से स्प्रेड हो जाता है फ्रेंड्स इस तरह से। तो आपको बहुत ही इजी मेथड में बता रही हूँ कि आपकी चिक्की एकदम परफेक्ट बनेगी और बहुत पतली बनेगी इस तरह से। तो इस तरह से गरम-गरम में ही मैंने शेप दे दिया है, आप देख सकते हैं शेप परफेक्ट हुआ है। अब क्या करूँगी, चाकू की, की सहायता से इसके पीसीस है ना मैं काट लूँगी, क्योंकि ये गरम-गरम में ही कटता है, ठंडा होने के बाद ये नहीं कटेगा। तो आपको ये सारे काम बहुत स्पीड में करने हैं और ये आसानी से कट भी जाएगी। आप जैसे शेप चाहो वैसा शेप दे सकते हो। आप कुकीज़ कटर से अलग-अलग शेप की भी चिक्की बना सकते हो। यहाँ पर मैं चौकोरी बना रही हूँ और यहाँ पर मेरी चिक्की जो है बिल्कुल रेडी हो चुकी है, खाने के लिए तैयार है। ये सारी चिक्की हमारी रेडी हो चुकी है और बहुत ही पतली बनी है और बहुत ही क्रंची बनी है। अब हम क्या करेंगे, मैंने जो लड्डू बनाने का रखा था वो सारा एक बार स्लो गैस पर एक मिनट के लिए चालू कर देंगे और इसको मिक्स करेंगे ताकि हमारा जो है गर्म हो जाए और हम लड्डू अच्छी तरह से बांध पाए। तो फ्रेंड्स ये बहुत आसानी से लड्डू बन जाते हैं। अगर आपको गर्म लग रहा है तो आप पानी वाला हाथ करके भी अच्छी तरह से बांध सकते हैं। तो इस तरह से मेरी चीकी और लड्डू दोनों तैयार है। संक्रांत में ये लड्डू और चीकी ज़रूर बनाना, आपको बहुत ही पसंद आने वाला है।
क्योंकि सारी चीज़ें घर में अवेलेबल होती है और बहुत इजी वे भी है और आसानी से आप बना भी सकते हो, आसानी से आप खा भी सकते हो। इतने कड़क भी नहीं बनते, आराम से आप खा सकते हो। तो फ्रेंड्स, आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर अच्छी लगी हो तो अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर ज़रूर कर देना। अगर आप मेरी चैनल पर पहली बार हो तो इसको सब्सक्राइब कर दे, नोटिफिकेशन सारे ऑल कर दे, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप मेरे से कनेक्ट हो सको। तो मैं फ्लोरा आपसे फिर मिलूंगी अगले मंगलवार को एक नई इजी और healthy recipe के साथ।